हेलो दोस्तों and welcome back to another video. And आज की इस वीडियो में हम इंस्टॉल करने वाले हैं NoPixel 4.0 inspired QBCore HUD, जिसको डेवलप किया है के ने एंड इसके अंदर हमें मिलता है मैनुअल ट्रांसमिशन का भी ऑप्शन। सो स्टार्ट करते हैं हम आज के इस वीडियो को एंड इस स्क्रिप्ट का Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा एंड आपको उसी Link से इस पेज पे आ जाना है। ये स्क्रिप्ट बिल्कुल फ्री है एंड आपको बस इसको इसके गिटहब से डाउनलोड कर लेना है कुछ ऐसे। डाउनलोड करने के बाद आपको इसको ओपन करना है एंड जैसे ही आप इसको ओपन करोगे आपको इसके अंदर दो फाइल्स मिलेगी, जो कि है एक H R S gear system and दूसरा है QB-Hud. सो इसको हमें कॉपी करने से पहले सबसे पहले हमें जो पुराना हड है उसको डिलीट करना है। उसके लिए आपको आ जाना है अपने सर्वर में क्यूबी में एंड क्यूबी में आने के बाद आपको दिखेगा QB-Hud जो कि है ये वाला एंड आपको इसको डिलीट करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको इन दो स्क्रिप्ट्स को कॉपी करना है यहाँ से और एक्सट्रैक्ट कर लेना अपने क्यूबी वाले फोल्डर में। याद रखना क्यूबी वाला फोल्डर खुले में मत करना because QB के बाद ही ये सब इंश्योर होगा। सो यहाँ पे हमने इसको पेश कर दिया है एंड यहाँ पे जो सारा काम है हमारा हो चुका है। यहाँ पे ज़्यादा हमें कुछ कॉन्फ़िगर करने की ज़रूरत नहीं है। QB-Hud में अगर आपने कुछ अपने एंड से चेंजेस किए होंगे तो वो आप वापस यहाँ पे कर सकते हो। तो मैं एक बार आपको इसकी कॉन्फ़िग भी दिखा देता हूँ QB-Hud की, जो हमें दिखती है कुछ ऐसी। एंड ये नॉर्मल हमारा QB-Hud ही है, बस इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा modification करके इसको NoPixel HUD जैसा बना दिया गया है। इसके बाद आपको आ जाना है एच आर एस गियर्स में। अब इस स्क्रिप्ट के अंदर क्या है, ये सारा आपका गियर वाला काम हैंडल करेगी, बट इसकी जो कॉन्फ़िग फाइल है आपको ये ओपन करनी नहीं है because इसमें आप कुछ भी चेंजेस करोगे यहाँ पे कुछ अफेक्ट नहीं होगा। सो आपको करना क्या है, आपको आ जाना है यहाँ पे क्लाइंट में। क्लाइंट में आने के बाद आपको आना है कुछ यहाँ पे लाइन नंबर 26 एंड अगर आपको किसी भी व्हीकल को मैनुअल बनाना है सो आपको उस व्हीकल का जो मॉडल है वो यहाँ पे पेश कर देना है। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे कॉमा दे के लिख देता हूँ इस सी थ्री, सो यहाँ पे जो हमारी व्हीकल है इस सी थ्री वो हमारे बिल्कुल मैनुअल हो जाएगी। सो ये सब टेस्ट करते हैं एंड मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको कौन कौन से बटन प्रेस करने हैं इन सब के लिए। सो उस सब के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें हमारे सर्वर को स्टार्ट करना पड़ेगा एंड मैं मिलता हूँ आपसे एक बारी अपने सर्वर के अंदर जाके। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले make sure to check out Zap hosting, जो है FiveM official hosting partner and इनके हेल्प से आप अपना FiveM server host कर सकते हो सिर्फ पाँच मिनट में। एंड चेकआउट के टाइम यूज़ करना मेरा प्रोमो कोड, जिससे आपको मिलेगा एक अच्छा खासा डिस्काउंट। एंड ये सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में। अब बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो में। सो, अब मैं आ चुका अपने QBCore सर्वर में एंड आप बॉटम लेफ्ट में देख सकते हो मेरा जो हड है वो बिल्कुल चेंज हो चुका है। बाय एनी चांस अगर ये हड आपके लिए वर्क नहीं करता तो याद रखना आपके पास बिल्कुल लेटेस्ट QBCore सर्वर हो, अगर नहीं है तो आप उसको इंस्टॉल कर सकते हो। वीडियो आपको आई बटन पे दिख जाएगी। सो, ये यहाँ पे हमने इस हड को ऐड कर लिया है एंड अब बारी आ जाती है पूरे व्हीकल सिस्टम को टेस्ट करने की। तो सबसे पहले मैं किसी ऑटोमेटिक व्हीकल को स्पॉन करता हूँ। ऑटोमेटिक व्हीकल हमारी वो होगी जिसके हमने कॉन्फिग में उसको हमने ऐड नहीं किया होगा, मतलब हम वो जो क्लाइंट फाइल थी उसके अंदर मैंने उसका नेम ऐड नहीं किया तो वो ऑटोमेटिक व्हीकल है। एंड जिस जिस व्हीकल को मैंने उसमें ऐड किया है वो सारी मैनुअल व्हीकल बन जाएगी। सो यहाँ पे मैं कोई भी व्हीकल ऐड स्पॉन कर रहा था, फॉर एग्जाम्पल XLS, सो ये है मेरी बिल्कुल ऑटोमेटिक व्हीकल एंड जो इसका जो फ्यूल सिस्टम है वो हमारे लेगेसी फ्यूल सिस्टम के साथ ऑटोमेटिक वर्क कर लेगा। अगर आपको चेंज करना है तो आप चेंज भी कर सकते हो इसी की स्क्रिप्ट के अंदर जाके। सो आप देख सकते हो कुछ ऐसा हड हमें मिलता है एंड वहाँ पे ए लिखा हुआ है, ए का मतलब ऑटोमेटिक। एंड अगर मैं आपको गियर सिस्टम दिखाऊँ हमारा बेल्ट वाला, तो एक बार आप वो देख सकते हो ये भी सही से वर्क कर रहा है। सो, अब बारी आ जाती है किसी मैनुअल व्हीकल को स्पॉन करने की। सो, मैंने अभी अभी एक मैनुअल व्हीकल क्रिएट करी थी जो थी हमारी ई सी थ्री। सो यहाँ पे आ गई ई सी थ्री एंड ये ऑटोमेटिक न्यूट्रल मोड पे आ चुकी है बिकॉज ये है एक मैनुअल व्हीकल। सो जैसे अगर मैं डब्ल्यू प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हो कि आगे नहीं बढ़ेगी। इसको आगे मतलब गियर देने के लिए हमें क्या करना है, हमें लेफ्ट शिफ्ट प्रेस करना है। सो यहाँ पे मैं एक बार आपको लेफ्ट शिफ्ट प्रेस करके दिखा देता हूँ, तो आप देख सकते हैं वन पे आ गई। एंड अगर आपको इसका गियर डाउन करना है तो आपको कंट्रोल प्रेस करना पड़ेगा, लेफ्ट कंट्रोल ही, राइट वाला मत करना, सारा लेफ्ट से काम हो रहा है। लेफ्ट शिफ्ट से आपका जो गियर है वो अप हो रहा है एंड लेफ्ट कंट्रोल से आपका गियर डाउन हो रहा है। सो यहाँ पे मैं एक बारी फर्स्ट गियर पर आ जाता हूँ। सो आप देख सकते हैं कुछ ऐसे ये स्पीड पकड़ेगी जैसे मैं इसके गियर चेंज करूँगा। एंड बाय एनी चांस अगर मैं इस व्हीकल को यहीं पे थर्ड गियर पे स्टॉप करता हूँ कुछ ऐसे, एंड अगर अब मैं डब्ल्यू प्रेस करता हूँ तो ये व्हीकल ऑटोमेटिक बंद हो जाएगी बिकॉज थर्ड गियर पे आपको पता ही है व्हीकल नहीं चल सकती। ये आप देख सकते हैं कुछ ऐसे। तो मेरे को वापस से इसका जो गियर है वो डाउन करना पड़ेगा एंड तब ये चलेगी। तो बिल्कुल बढ़िया से गियर सिस्टम वर्क कर रहा है हमारे लिए। एंड ऐसे ही आप गियर अप गियर डाउन कर सकते हो। सो अब बारी आ जाती है कि रिवर्स कैसे करना है। तो रिवर्स करने के लिए आपको क्या करना है, आपको कंट्रोल प्रेस करना है, लेफ्ट कंट्रोल, एंड ये ऑटोमेटिक आपकी व्हीकल जो है रिवर्स में आ जाएगी। एंड इसके बाद जब आप डब्ल्यू प्रेस करोगे तो उससे कुछ नहीं होगा, आपको एस प्रेस करना है जिससे ये रिवर्स में जा सकेगी। एंड उसके बाद अगर आप डब्ल्यू प्रेस करते हो तो इसकी ब्रेक लग जाएगी। सो ये कुछ ऐसी वर्क कर रहा है, बिल्कुल बढ़िया से आप देख सकते हो। एंड अगर आपको इसको ऐड कर रहे हैं तो आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा एंड आप इसको अपने फ्री में QBCore सर्वर में ऐड कर सकते हो। ऐसी ही NoPixel Inspired Script के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिकॉज बहुत सारी स्क्रिप्ट्स अभी आ रही हैं ऑन द वे है एंड उसको कैसे इंस्टॉल करना है एंड कैसे उसके साथ वर्क करना है वो सब मैं आपके लिए वीडियोज़ लेके आऊँगा आने वाली वीडियोज़ में।
इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। एंड जाने से पहले make sure to check out Zap hosting, जहां आप होस्ट कर सकते हो अपना खुद का FiveM सर्वर इनके गेम सर्वर होस्टिंग में, या फिर आप बाय कर सकते हो वीपीएस या फिर रूट सर्वर अगर आपको कोई एक बड़ा FiveM आरपी सर्वर है। एंड यहाँ पे आप मेरा प्रोमो कोड ज़रूर यूज़ करना बिकॉज उसमें आपको रिन्यूअल के टाइम एक अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा मेरी तरफ से। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।